बिस्मिल्लाई रख्मानी रहें यार के वला पीलो बनाने के लिए इस तरह ट्वाइंग कर देंगे पहले तीन बाई तीन सेंटिमेटर के बॉक्स बना लेंगे हम कपड़े पर यह हमने बुक में बना के बताया आपको इस तरह एक छोड़ के एक लाइन करके हमने जो डाक लाइन की है उस पर टाका लेना है और लाइट लाइन है उससे छोड़ देना है तो इस तरह पहले खाका कम्प्रेट कर लीजिए और जहां पर हमें काम बनाना है वहां पर निशान उठा लीजिए कपड़े पर इसी तरह निशान उठा लीजिए और यह हमें आड़े कपड़े पर लाइन करनी है सिधी कपड़े पर लाइन नहीं करनी है तिस तरह आड़े कपड़े पर पूरी लाइन बना लीजिए सभी बॉक्स में एक बॉक्स छोड़की एक पर लाइन करना है करना है और जहां हमें stitch करना है उस से हमने ayro बचा दिया है अजिए हमने नंबर दिया है एक और दू इन दोनों पर टाका लगा कर हमें गांठ लगानी है और कप्ड़े पर चुना नीच यह इन दोनों के बिसमें है लाइट लाइन को छोड़ देना है और डाक लाइन पर हमें काम करना है एक एरो से दुसरे एरो तक हमें टाका लेकर गाट लेकर कम्प्लेट करना है इसी तरह जितने भी एरो बने हैं डाक लाइन है उन सभी को हमें गाट लगा कर टाके उठाके गाट लगा के फिक्स करना है यह देखे इस तरह हमने कपड़े पर बना के बता रहे आपको यहां से इन डोनों को डबल नोट बनाईए ताके खुलना जाए धागा काटना नहीं है यह सामने की तरह यह सीधी लाइन पर काम करिए यहां पर दागा लूज छोड़ते हुए जितना स्पेस है उतना धागा छ लेंगे तो एक लाइन से इसे काम बनाते जाएं यह बहुत खुबसूरत लगता है कि कपड़े को पहले छाप लीजिए अ इस तरह पूरी लाइन में काम करिए उसके बाद यह जो तुसरी लाइन है वी डाक लाइन में हम काम करेंगे पहले लाइन छोड़ दी है लाइट और डाक लाइन में काम किया है पहले हमने डाक लाइन पर काम किया था अब लाइट छोड़के डाक पर वापिस करेंगे इस तरह भी बनेगा इसमें लेंगे इसमें स्पेस छोड़ देंगे और डाक लाइन पर दोनों को मिक्स करके गांट लगाएंगे इस तरह एक के उपर एक लाइन इसे डाइन से काम बनाई है इसमें पर दोनों को मिक्स करके गांट लाइन इसे काम बनाई है और एक को छोड़के सीधी लाइन पर हमने लाइन की है यह राइट साइट है पूरी लाइन इस तरह बनाई है जहां नीचे ओपन है वहाँ पर हमें जॉइंड करना है और जहां जॉइंड है उस लाइन पर हमें ओपन रखना है यह ओपन है तो यहां जॉइंट करेंगे इस तरह पुरी टाइम कंप्लेट करें यह हम तिसरी लाइन बना के बता रहें आपको यह दिखें आप बंध है ओपन है फिर बंध ओपन बन ओपन यहां पर ओपन रखेंगे हम जो डागे कुलूस छोड़ते होगे गांठ लगा लिजिए और इसके उपर जो लाइन आती है इसको लेकर दोनों को मिक्स करके गांठ लगाईए अब इसको उपन रखेंगे और यह उपन है तो इसके उपर का जो हिस्सा है उसको लेकर हम बंध करेंगे छोटे-छोटे वी तैयार होते हैं ऐसे बनाने में एक उल्टा और एक सीधा इस तरह भी रेडी होते हैं देखिए एक नीचे एक उपर इस तरह पुरी लाइन कंप्लेट कर लिजिए पिर इससे ओपन रखें फिर बन करिए इस तरह सारा कंप्लेट कि यहां देखिए हमने कितना खुसुरत लगता है पहले आप लाइन करके डिजाइन का निशान उठा लेंगे फिर काम करेंगे तो बहुत अच्छे फिनिसिंग से काम होगा तो डिजाइन कंप्लेट करके उसके बाद यह बनाना स्टार्ट करें पहले बॉक्स बनाए फिर जहां पर हमें काम करना है वहां पर निशान उठा लीजिए उसके बाद काम स्टार्ट करिए और पूरे कपड़े में यह काम कंप्लेट करके बाद में हमें बनाना चालू करन है कि लास्ट लाइन बता रहे हैं आपको आपन है तो बंद करेंगे यहाँ आपको डिजयन कैसी लगती है हमें कमेंट करके ज़रूर बताईए लोग कोई भी रिजयन के सीखना है आपको तो अभी बताईए इसमें चद्दर राउंड कवर या स्क्वेर कवर किसी का भी मेजर्मेंट चाहिए इतना कपड़ा लगगा तो हमें ज़रूर कमेंट करें यह दिखें पैटर्न की सबसे आपको बता रहें डार्क लाइन को हमने गाठ लगाई है लाइट लाइन को छोड़ दिया है इतना अच्छा लग रहा है यह हमारा सीधी तरफ है इसमें हम पीलो लगाएंगे तो इसकी डिजाइन उठकर आईजी यह कपड़े में जितना खींचावाता है पैटान उतनी अच्छी लगती है यह पूरी रेडी हो गई है अब यह जो साइट का कपड़ा है उसको किस तरह बनाना है यह हम आपको बताएंगे दिए एक लाइन से कैसे डिजाइन तयार हुई है इसके लिए हमें चाहिए 52 कुछ ऊड़ाई 132 सेंटीमेटर और इसके लंबाई हमें चाहिए यहां तब यह लंबाई है इसके लिए हमें चाहिए 19 इंच 48 सेंटीमेटर और चारों और हमने 22 इंच इसे छोड़ देना है 5 सेंटीमेटर 5 सेंटीमेटर ऊपर 5 सेंटीमेटर साइड में इसी तरह उपर की साइड में भी 5 सेंटीमेटर साइड में पास सेंटीमेटर उपर इस साइड में भी लिप साइड में 5 सेंटीमेटर उपर की साइड में 5 सेंटीमेटर यह जो टाका बनता है वहां से हमें सुरू करना है यह यानि जो लाश्टा का होगा वहां से हम करेंगे शुरूआ अब इसकी प्लेट लेने के लिए यह जो हमने डिजाइन बनाई है यह जो उठावा कपड़ा है उसी को इस तरह पकड़ के इसे दाबा दीजिए और छोटे-छोटे बॉक्स बनाई है यह बॉक्स प्लेट टैयार ह होगे इस तरह करने से उपड़ी डिजाइन में सेम नीचे भी पैटन आईगी है यह हमने पूरा से लाई कर लिया है देखिए अब ठीक इसके मेजर्मेंट से कपड़ा लेंगे हम वह डिजाइन को बेक साइट से कवर करेंगे आपके पर साइट के पीस जो पड़े है उसी क करके यह कर सकते हैं यह हमने सिलाई मार ली है इससे ब्रस में या वसिंग मसिन में दोने से धागे तूटते नहीं है और फिनिसिंग भी अच्छी आती है इसके उपर पिलो को पिना आने के लिए जो बैक साइट का कपड़ा होता है 24 बाइस 17 और एक बारा बाइस 17 का दो पीस लिए है पहले बड़ा पीस रखे है उसके पर छोटा पीस रखकर हम सिलाई मारेंगे यह बड़ा पीस है यहां पे एक छोटा पिस्टक दीजिए जो ओपन साइड है वहां पे हम यह फोल्ड करके सिलाई मार लेते हैं पहले यह हमने सिलाई कम्प्लीट कर ली चारो से इस तरह सिलाई मार दीजिए यहां से पिलो पिनाएंगे हम इसमें साइज से एक साइज बड़ा पिलो डालिए यह हमने छोटा रखा है एक साइज बड़ा होगा तो यह डिजाइन उबर के पूरे राउन राउन यह जो साइड में आरके बने हैं वह इसी डिजाइन आया दिखेगी बहुत अच्छी लगेगी यानि एक साइड बड़ा पिलो थोड़ा भर के थोड़ा ज्यादार हुई भर के इसमें रखेंगे बहुत अच्छा लगेगा पिलो उठकर आईए डिजाइन हमारी तो आपको कैसा लेंगी डिजाइन हमें कमेंट करके जरूर बताएए अच्छे पिलो बनाएए और आगे इससे भी ज्यादा सिखने के लिए हमारा चैनल देखते रहिए डूआओ में याद रखें अल्दा सब्सक्राइए लाइक करें सेर करें कमेंट करें थैंक्स पर बची ने करें